नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से bihar Police constable 2023 का इतिहास का क्वेश्चन टॉप 220 प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, पैगंबर हजरत मोहम्मद का जन्म हुआ था, तो ये 570 ईस्वी में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मक्का कहाँ है? तो मक्का सऊदी अरब में है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हिंदू हिंद भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग किया गया था, तो प्रथम बार प्रयोग अरबों के द्वारा किया गया था, अरबों ने किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत पर हमला मुस्लिम आक्रमण किस वर्ष हुआ था? तो ये सात, इसमें से सात सौ बारह ईस्वी में होता है, यानी इसमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मुग-, मोहम्मद बिन कासिम था, तो मोहम्मद बिन कासिम अरब, अरब के था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चचनामा के अनुसार छठवीं और शताब्दी राजधानी क्या थी? यानी छठवीं ईस्वी और शताब्दी ईस्वी में राजधानी कौन सी थी? तो अरोड़ की। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन गजनवी राजवंश का संस्थापक था? तो ये अल्पतगिन था, अल्पतगिन था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शाहनामा का लेखक कौन था? तो शाहनामा का लेखक फिरदौसी था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान शासक तो कौन था? तो ये अलबरूनी था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से मध्य एशिया के किस शासक ने ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में उत्तर भारत को जीता है? तो उत्तर भारत को सिहा, शिहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी ने जीता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मोहम्मद गौरी को सबसे पहले किसने पराजित किया है? तो भीम द्वितीय ने पराजित किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मोहम्मद गौरी ने जयचंद्र को किस युद्ध में पराजित किया था? तो ये किया था चंदावर के युद्ध में ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में मोहम्मद गौरी के किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? तो प्रथम अक्ता कुतुबुद्दीन ऐबक को प्राप्त हुआ था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त की है? तो ये बख्तियार खिलजी ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? तो ये बख्तियार खिलजी था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? तो ये मस्जिद है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कुतुब उल इस्लाम मस्जिद और ढाई दिन का झोपड़ा क्रम से स्थित है, दिल्ली एवं अजमेर में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया है? तो वो नहीं दिया है गयासुद्दीन तुगलक ने नहीं दिया है, बाकी कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिया है, इल्तुतमिश ने दिया है, फिरोज शाह तुगलक ने दिया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली का वह कौन सा प्रथम सुल्तान कौन था जिस, जिसने नियमित सिक्के जारी किए तथा दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित किया था? तो ये इल्तुतमिश था।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से इल्तुतमिश के राज्य काल में सल्तनत की राजधानी थी? तो वो थी दिल्ली। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सल, सल्तनत के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने सर्वप्रथम अपने राजधानी दिल्ली स्थानांतरित किया था? तो ये इल्तुतमिश ने किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली का प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? तो ये इल्तुतमिश था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसके शासनकाल में मंगलों प्रथम बार सिंधु के तट पर देखे गए हैं? तो ये इल्तुतमिश के काल में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चंगेज खां के अधीन मंगलों ने भारत पर आक्रमण किया था? तो ये इल्तुतमिश के शासनकाल में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चंगेज खां का मूल नाम था? तो ये तैमूचिन था चंगेज खां का मूल नाम। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली के किस सुल्तान के विषय में कहा जाता है कि उसने रक्त और लौह की नीति अपनाई थी? तो ये थे बलबन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस सुल्तान, किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई थी? तो वो थी बलबन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बलबन के संबंध में सही नहीं है? तो बलबन के संबंध में सही नहीं है, उसने इक्तादारी व्यवस्था प्रारंभ की थी, ये सही नहीं है। बाकी यहाँ पे सही है, उसने नियमित ए खुदाई, नियामत ए खुदाई सिद्धांत का प्रतिपादन किया। उसने तुर्कान ए चहलगामी के प्रभाव समाप्त किया और उसने बंगाल के विद्रोह को दमन भी किया, ये सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित सुल्तान में से किसने गढ़ मुक्तेश्वर के मस्जिद की दीवारों पर अपने शिलालेख में स्वयं को खलीफा की सहायता सहायक कहा है? तो ये कहा है बलबन ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रानी की रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है, उसके पति का नाम क्या था? तो उसके पति का नाम था राणा रतन सिंह। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि सुल्तान के काल में खालिसा भूमि अधिक पैमाने में विकसित हुई है? तो ये अलाउद्दीन खिलजी के समय में। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि सुल्तान के बारे में कहा जाता है कि उसने भूमि कर को उत्पादन के 50 प्रतिशत कर दिया था, तो ये किया था अलाउद्दीन खिलजी और मुहम्मद बिन तुगलक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली आरंभ की थी? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सल्तनत में सर्वाधिक वितरण प्रणाली किसने प्रारंभ की थी? तो अलाउद्दीन खिलजी ने प्रारंभ की थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, घरी अथवा गृह कर लगाने वाला दिल्ली दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो अलाउद्दीन खिलजी था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तेरह सौ छः ईस्वी के बाद अलाउद्दीन खिलजी के समय में दिल्ली के सुल्तान तथा मंगलों के बीच की सीमा क्या थी? तो यह सीमा थी रावी नदी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कृषि को समतुलन करने के लिए नहर खुदवाने के संदर्भ में तेरहवीं शताब्दी का निम्नलिखित में से पहला शासक होने का श्रेय किसे जाता है? तो ये गयासुद्दीन तुगलक को जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस वंश के सुल्तान ने सबसे अधिक समय तक देश में राज्य किया था? तो तुगलक वंश ने।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली सल्तनत का सर्वाधिक विद्वान शासक जो गखोल खगोल शास्त्र एवं गणित एवं आयुर्वेद सहित अनेक विद्याओं में माहिर था, वो दिल्ली सल्तनत था मोहम्मद बिन तुगलक का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था तो यह मोहम्मद बिन तुगलक ने प्रचलन किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा पहला सुल्तान था जिसने भारत में सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था? तो वो था मोहम्मद बिन तुगलक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मूर देश की यात्रा इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो यह आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मध्यकाल यात्री एवं लेखक इब्न बतूता किस देश के निवासी था? तो ये मोरक्को का था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इब्न बतूता भारत में किसके शासनकाल में आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसने किसने सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया है? तो दिया है इब्न बतूता ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इतिहासकार बदायूं ने किसकी मृत्यु पर कहा था कि सुल्तान को अपनी प्रजा से और प्रजा को सुल्तान से मुक्ति मिल गई? तो ये कहा था मोहम्मद बिन तुगलक ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार दिलवाया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बेरोजगारों के सहायतार्थ दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी? तो ये फिरोज शाह तुगलक ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली का सुल्तान जो दान दक्षिणा में के बारे में काफ़ी ध्यान रखता था, उसके लिए एक विभाग दीवान खैरात स्थापित किया गया था, वह कौन सा था? फिरोज तुगलक था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली का जो सुल्तान भारत में नहरों के सबसे बड़े जाल निर्माण कराने के लिए प्रसिद्ध था, वह कौन सा था? फिरोज शाह तुगलक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली के किस सुल्तान ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण करवाया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हक ए सर्व अथवा सिंचाई कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो ये सुल्तान था फिरोज शाह तुगलक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली के किस सुल्तान ने इस उद्देश्य इस उद्देश्य से एक अनुवाद विभाग की स्थापना की कि उससे दोनों संप्रदाय के लोगों एक दूसरे के विचारों के समझ बेहतर हो सकेंगे, तो वो है फिरोज शाह तुगलक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करने वाला भारतीय शासक कौन था? तो वो था फिरोज शाह तुगलक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, फिरोज तुगलक के द्वारा स्थापित दार उल सफ़ा क्या था? तो दार उल सफ़ा एक खैराती अस्पताल था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली सल्तनत के तुगलक राजवंश का अंतिम शासन शासक निम्नलिखित में से कौन था? तो वो था नासिर उद्दीन मोहम्मद। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से उसके कालानुक्रम को संबोधित किया ये है पहला हो जाएगा, यहाँ पे पहला पलन रुकुद्दीन हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एक दो तीन चार हो जाएगा, यानी लाइन से रुकुद्दीन, मुबारक खान, फिरोज शाह तुगलक और अहमद शाह, आलम शाह है, ये अहमद शाह नहीं आलम शाह है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, महाराणा सागा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में पराजित किया था? तो ये खतौली का युद्ध में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने एक नगर बसाया जहां अब आगरा है? तो वो बसाया था सिकंदर लोदी ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित सुल्तानों में से कौन सा अन्न ऊपर कर समाप्त करने के लिए जाना जाता है? अन्न ऊपर कर समाप्त करने के लिए जाना जाता है सिकंदर लोदी। अगला कौन अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन गुलाम वंश का नहीं था? तो इब्राहिम इब्राहिम लोदी नहीं था गुलाम वंश के, बाकी इल्तुतमिश था, बलबन था और कुतुबुद्दीन ऐबक था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विजयनगर के उस पहले शासक की पहचान करें जिसने बहमनी बहमनियों से गोवा छीना था, तो वो था हरिहर हरिहर द्वितीय। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रसिद्ध विजयनगर शासक कृष्णदेव राय के अधीन किस साहित्य का स्वर्ण युग था? तो तेलुगु साहित्य का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कृष्णदेव राय ने किस नगर की स्थापना की थी? तो ये नागलपुर की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वैदिक ग्रंथों के भाष्यकार सरायन का आश्रय प्राप्त था, तो ये प्राप्त था विजयनगर राजाओं का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तालीकोटा का युद्ध लड़ा गया था, तो ये लड़ा गया था विजयनगर और बीजापुर, अहमदनगर और गोलकुंडा के संयुक्त सेना के बीच। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तालीकोटा का युद्ध हुआ था, तो ये हुआ था सन पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जब राजा बोडियार ने मैसूर राज्य की स्थापना की तब विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन था? तो वह वेंकट द्वितीय था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? तो ये व्यवस्था थी भू राजस्व। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा था? तो ये बुक का प्रथम था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रथम तेलुगु कवि श्रीनाथ किसके दरबार में थे? तो ये दरबार में थे देवराय द्वितीय के दरबार में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसके राज्य में कल्याण मंडप की रचना मंदिर निर्माण का एक विशिष्ट अभिलक्षण था? तो ये विजयनगर के। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रसिद्ध विजय प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर जिसके छप्पन तक तक्षित स्तंभ संगीतमय स्वर निकलते हैं, कहाँ अवस्थित है? तो ये हम्पी में अवस्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इतिहासकार बर्नी ने दिल्ली के सुल्तान के अधीन भारत में शासन का को वास्तव में इस्लामी नहीं माना क्योंकि अधिकतर आबादी इस्लाम का अनुसरण नहीं करती थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सल्तनत काल के अधिकांश अमीर एवं सुल्तान किस वर्ग के थे? तो ये तुर्क वर्ग के थे।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, मध्यकालीन भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा आकार की दृष्टि से आरोही क्रम में सही नहीं, सही है, सही आरोही क्रम है? तो ये परागना, सरकार और सूबा, ये सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली सल्तनत में दीवाने अर्ज विभाग की स्थापना किसने की है? तो ये बलबन ने किया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से युग्म सम्मिलित नहीं है? तो ये है दीवाने रियासत बलबन, ये सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दीवाने अर्ज विभाग संबंधित था, तो ये संबंधित है रक्षा विभाग से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस राजवंश के अंतर्गत विराजत विराजत का चरमोत्कर्ष हुआ है? तो यह तुगलक वंश के। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सर्व कर लगाया जाता था, तो सर्व कर लगाया जाता था सिंचाई पर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जवाबित का संबंध किससे था? तो यह संबंध था राज्य कानून से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हदीस सहायक हदीस इस्लामी कानून है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसके सिक्कों पर बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम सर्वप्रथम अंकित हुआ था? तो ये हुआ था अलाउद्दीन मोहम्मद शाह के। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस सुल्तान ने कुतुब मीनार की पांचवी मंजिल का निर्माण करवाया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में प्रथम मकबरा जो शुद्ध इस्लामी शैली में निर्मित हुआ था तो वो था बलबन का मकबरा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रथम वास्तविक मेहराब की सल्तनतकालीन स्मारक में दस दशास्तित है, तो ये बलबन के मकबरा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तूती हिंद अमीर खुसरो का जन्म हुआ था, तो ये हुआ था पटियाली में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न से किसने स्वयं को हिंदुस्तान का तोता कहा है? तो ये अमीर खुसरो ने कहा था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रमा अग्रणी यानी अग्रगामी भूमिका निभाई है अमीर खुसरो ने? तो ये है खरी बोली की। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो निम्नलिखित में से किस बादशाह के दरबार से संबंधित था? तो बादशाह था गयासुद्दीन बलबन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने हिंदू खरी बोली का जनक माना जाता है? तो ये जनक माना जाता है अमीर खुसरो से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हिंदू और फारसी दोनों भाषाओं का विद्वान था, तो ये अमीर खुसरो था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी फारसी का प्रथम कविता जिसने अपने कविता में भारतीय पर्यावरण का चित्रित किया है? तो वह है अमीर खुसरो। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अपभ्रंश शब्द का प्रयोग मध्यकालीन सांस्कृतिक ग्रंथों में था, तो ये था कुछ आधुनिक भारतीय भाषाओं के प्रारंभिक आरंभिक रूपों में इंगित करने के लिए ये था।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, फवादुल फवाद नामक पुस्तक शेख निजामुद्दीन औलिया की बातचीत का विवरण है, इसका संकलन किया था तो ये अमीर हसन जी, अमीर हसन सिजीजी ने किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली का वह सुल्तान जिसने अपने संस्मरण लिखा था वह था फिरोज तुगलक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान के शासनकाल में शाही महलों में हिंदू देवी देवताओं की पूजा होती थी? तो वो था निसरुद्दीन खुसरो के शाह, निसरुद्दीन खुसरो शाह, खुसरो शाह, खुसरो शाह। अगला क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो ये सही नहीं है। अब्दुल रज्जाक तुर्की सही नहीं है, बाकी इब्न बतूता मोरक्को सही है, मार्को पोलो इटली सही है और नूनेज पुर्तगाल सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो ये चांद बीबी का मकबरा अवध में सही नहीं है, बाकी बहादुर शाह गुजरात सही है, रजिया सुल्तान दिल्ली सही है और बाज बहादुर मालवा सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नीचे दिए गए युग एक ओर प्राचीन और मध्यकालीन युग राजाओं के नाम है और दूसरी ओर उसके विरचित ग्रंथ, इसमें से कौन सा युग्म सही सम्मिलित है? तो सही सम्मिलित कौन सा है? तो यह महेंद्र वर्मन मतविलास प्रश्न। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली सल्तनत के किस वंश ने सबसे कम समय तक शासन किया था? तो ये था खिलजी वंश ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आईने उल आईने उल मुल्क मुल्तानी ने इनमें से किस शासक के अधीन सेवा नहीं की थी? तो वो थे इल्तुतमिश के अधीन। अगला क्वेश्चन देखें, मध्यकालीन भारतीय इतिहास में पनही तथा उपनाह का उल्लेख किस संदर्भ में मिलता है? तो ये मिलता है जूता के संदर्भ में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जैनूर नगर की स्थापना किसने की थी? तो फिरोज शाह तुगलक ने किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तुर्की सुल्तान के शासनकाल में निम्न स्थानों में से किसे पूर्वी का सिराज कहा जाता था? तो नौ, नौ, जौनपुर को कहा जाता है, पूर्व का सिराज जौनपुर को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित स्थानों में से किसे भारत का सिराज कहा जाता है? तो ये जौनपुर को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जौनपुर राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो ये था हुसैन शाह। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से सही सम्मिलित नहीं है? तो यह मलिक सरवार ख्वाजा शाह मालवा ये सही नहीं है। बाकी यहाँ पे राणा राणा हमीर मेवाड़ सही है, राणा चुंडा मारवाड़ सही है और मलिक राजा फा, फारूकी खानदेश सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, महमूद राज महम सॉरी बहमनी राज्य के स्थापना की थी। बहमनी राज्य की स्थापना अलाउद्दीन हसन ने किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित मुस्लिम शासकों में से किस एक उसकी धर्मनिरपेक्षता में आस्था के कारण उसकी मुस्लिम प्रजा जगत गुरु कहकर पुकारती थी? तो ये इब्राहिम आदिल शाह।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से किताब ए नसर नरस, किताब ए नरस नामक पुस्तक का लेखक था? तो ये था इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा सुमिलित है? तो ये होयसल द्वार समुद्र सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, द्वार समुद्र किस राजवंश की राजधानी था? तो ये होयसल वंश का था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गुजरी महल किसने बनवाया था? तो ये बनवाया था मानसिंह ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में युग्मों में से कौन सा सुमिलित नहीं है? तो ये आदिल आदीना मस्जिद मांडू सही नहीं है। बाकी यहाँ पे लाल दरवाजा मस्जिद, लाल दरवाजा मस्जिद जौनपुर सही है, दाखिल दरवाजा गौर सही है, तीन दरवाजा अहमदाबाद सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भक्ति आंदोलन प्रारंभ किया था तो ये अलवार संतों द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भक्ति संस्कृति का भारत में पुनर्जन्म हुआ था तो ये हुआ था पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कामरूप में वैष्णव धर्म का लोकप्रिय बनाया तो ये बनाया था शंकर देव ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सुप्रसिद्ध मध्यकालीन संत शंकर देव संबंधित है तो यह वैष्णव संप्रदाय से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, असम एवं कुछ बिहार में वैष्णव धर्म का प्रवर्तक किसने किया था? तो ये शंकर देव ने किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रामानुजाचार्य किससे संबंधित है? तो ये विशिष्ट द्वैत से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किससे भक्ति संत ने अपनी संदेह के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदू हिंदी का प्रयोग किया, यानी सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया था तो ये किया था रामानंद ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मलूक दास एक संत कवि थे तो ये कारा के थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संत घासीदास के पिताजी का नाम क्या था? तो यह था मह महंगू। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा कालानुक्रम सही है? तो ये है शंकराचार्य, रामानुजाचार्य और चैतन्य। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न से भक्ति संतों का सही तैथिक यानी कालानुक्रम अनुग्रह चुनिए तो ये सही है कबीर, गुरु नानक, चैतन्य और मीराबाई। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ईश्वर केवल मनुष्य के सद्गुण को पहचानता है तथा उसकी जाति नहीं पूछता, आगामी दुनिया में कोई जाति नहीं होगी, यह सिद्धांत किस भक्ति संत का है? तो यह सिद्धांत नानक का है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रसिद्ध भक्ति कवित्री मीरा के पति का नाम क्या था? तो ये था राजकुमार भोजराज।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से संबंधित है? तो ये वैष्णव संप्रदाय से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो ये सम्मिलित नहीं है रसखान, रसखान रसिक प्रिया सही नहीं है, बाकी मुद्रास मुद्रास भगत नानम वाली सही है, नाभादास भक्त माल सही है, उस्मान त्रिवाल त्रि उस्मान चित्रवाली सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन वारकरी संप्रदाय का संत था? तो ये वारकरी संप्रदाय का संत नामदेव है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वारकरी संप्रदाय के मुख्य पीठ अवस्थित है, तो यह है पंठकर भूमि में, पंठकर भूमि में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भक्ति तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के मध्यकालीन था? तो ये था जहांगीर के। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में चिश्ती सूफी मत को स्थापित किया तो ख्वाजा मोइनुद्दीन ने किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में चिश्तिया संप्रदाय का प्रथम सूफी संत था, तो यह शेख मोइनुद्दीन चिश्ती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित सूफी संतों में से कौन सा एक सर्वप्रथम अजमेर में बस गए थे? तो ये शेख मोइनुद्दीन चिश्ती बस गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सूफीवाद की चिश्तिया शाखा का संप्रदाय था? तो ये था ख्वाजा अबू अब अबदाद अब्दाल। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शेख निजामुद्दीन औलिया का दरगाह स्थित है, तो यह दिल्ली में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कौन सूफी संत महमूद ए इलाही कहलाता था? तो ये कहलाता था शेख निजामुद्दीन औलिया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से सूफी संत महमूद ए इलाही के नाम से जाने जाते हैं? तो ये जाने जाते हैं शेख निजामुद्दीन औलिया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शेख फरीद का सर्वाधिक ख्याति तलब शिष्य जिसने दिल्ली के सात सुल्तानों का शासन देखा था वह कौन था? तो निजामुद्दीन औलिया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम नहीं है? तो वो शेख निजामुद्दीन औलिया मुल्तान सही नहीं है, बाकी शेख मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर सही है, शेख बुरहानुद्दीन गरीब और दौलताबाद सही है और शेख मोहम्मद हुसैनी गुलबर्गा भी सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित कदमों पर विचार करें, तो ये न तो एक न ही सो दो, दोनों में से दोनों गलत है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित संतों में सूफी कौन था? तो सूफी था निजामुद्दीन औलिया और था मोइनुद्दीन चिश्ती, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित सूफीवाद के सिलसिले में कौन संगीत के विरुद्ध था? तो संगीत के विरुद्ध था नक्शबंदिया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शेख बहाउद्दीन जकारिया किस संप्रदाय के थे? तो ये था सुहरावर्दी संप्रदाय के। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसका संबंध सूफीवाद से नहीं है? तो सूफीवाद से नहीं है, उलेमा का संबंध सूफीवाद से नहीं है, बाकी शेख खान का और शमा का उलेमा से संबंध है। यहाँ पे सूफीवाद से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखें, कृष्ण जीवन परक प्रेम वाटिका काव्य की रचना की थी, तो ये रस खान ने किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन एक भक्ति आंदोलन से जुड़ा नहीं है? तो वो अमीर खुसरो भक्ति आंदोलन से जुड़ा नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्राइस्ट का जन्म स्थान है, तो क्राइस्ट का जन्म स्थान बेथलेहम है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ईश्वर त्यौहार, ईस्टर त्यौहार के पीछे ईसाइयों की भावना है, तो ईस्टर त्यौहार के पीछे ईसाइयों की भावना है, इन इस दिन ईसा पुनर्जीवित हुए थे, ये भावना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कौन से ईसाई संत पशु पक्षियों से प्रेम नहीं, प्रेम के लिए विख्यात है? तो ये विख्यात है अस्सी के संत फारसी फांसी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ईसाइयों का गुड फाइंडेड क्यों माना जाता है? तो ईसाइयों का गुड फ्राइडे माना जाता है ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस मुगल शासक ने भारत में ऑटोमन युद्ध पद्धति को अपनाया था? तो यह बाबर ने अपनाया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पानीपत का प्रथम युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो बाबर एवं इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? तो ये उनकी सैन्य कुशलता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाबर ने सर्वप्रथम बादशाह की बादशाह की उपाधि धारण की थी, तो काबुल में की थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाबर साम्राज्य में स्थापित थे, तो ये तीनों तीन हो जाएगा, काबुल का क्षेत्र, पंजाब का क्षेत्र और आधुनिक उत्तर प्रदेश का क्षेत्र, ये सम्मिलित है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वह मुगल सम्राट जिसके जीवन से धैर्य व संकल्प से सफलता की शिक्षा मिलती है, वो कौन सा है? तो जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तुज़ुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी गया था? तो यह तुर्की में लिखा गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अयोध्या स्थित बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया था मीर बाकी ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों की तिथि तिथि अनुसार क्रम निम्नलिखित क्रम अंकित करें और युद्ध स्थलों के नाम नीचे अंकित करें, तो वो कौन सा? तो देवरा, चौसा, कन्नौज और सरहिंद। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से किन दो शासकों के मध्य सत्रह मई पंद्रह सौ चालीस ईस्वी के कन्नौज के पास युद्ध हुआ था? तो यह हुआ था शेरशाह और हुमायूं के बीच। अगला क्वेश्चन देखेंगे, फरीद जो बाद में शेरशाह सूरी बना ने कहाँ से शिक्षा प्राप्त की थी? तो यह जौनपुर से शिक्षा प्राप्त किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित मध्य युगीन शासकों में से कौन सा एक उच्च शिक्षित था? तो ये शेरशाह उच्च शिक्षित था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली सल्तनत के परामर्श के उपरांत किस शासक द्वारा स्वर्ण मुद्रा का सर्वप्रथम प्रचलित किया गया था? तो वो किया गया था हुमायूं के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण किया था, तो ये पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में किया था।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, शेरशाह के अंतर्गत तांबे के दाम और चांदी के रुपये की विनिमय दर क्या थी? तो ये चौंसठ अनुपात एक था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शुद्ध चांदी का रुपये का आविष्कार किसने किया है? तो ये शेरशाह ने किया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शेरशाह सूरी की मृत्यु हुई थी तो ये कालिंजर में हुई थी शेरशाह सूरी की मृत्यु। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शेरशाह सूरी का अंतिम अभियान निम्नलिखित में से किस राज्य के विरुद्ध था? तो ये कालिंजर के विरुद्ध था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली में पुराना किला के भवनों का निर्माण किया था तो ये शेरशाह सूरी ने किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली के पुराना किला वर्तमान स्वरूप का निर्माण निम्नलिखित में से किसने करवाया था? तो शेरशाह सूरी ने करवाया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कृषकों की सहायता के लिए किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं कबूतलियात की व्यवस्था प्रारंभ की थी? तो ये किया था शेरशाह ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अकबर को हुमायूं की मृत्यु की सूचना मिलने पर राजगद्दी पर बैठाया गया था? तो ये कन्ना कन्नौर कलानौर में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हल्दी घाटी के युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य था? तो ये उद्देश्य था राणा प्रताप को अपने अधीन लाना। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पे रुक जाइए थोड़ा सा। हल्दी घाटी के युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। थोड़ा सा सिस्टम हैंग कर रहा था, थोड़ा सा मैनेज करिएगा। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के जिस ग्रह से स्थापित किया है वह था, तो वह कच्छावच का है, कच्छावस कच्छावस से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस परिवार ने सर्वप्रथम अकबर के वैवाहिक संबंध स्थापित किया था? तो वह किया था कछावा कछवाहा ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस चिश्ती संत के दरगाह पर अकबर अकबर दर्शन हेतु अधिक जाता था? तो अधिक जाता था मोइनुद्दीन चिश्ती के दरगाह पर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अकबर के साथ युद्ध करने वाले दुर्गावती की रानी थी, तो ये दुर्गावती की रानी मंडला थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अबुल फजल की मृत्यु इस, इसमें से किसके कारण हुई थी? तो ये हुई था शाहजादा सलीम के कारण। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा एक ऐसा तथ्य है जो अकबर को राष्ट्रीय सम्राट सिद्ध करने में सहायक नहीं है? तो ये अकबर ने इस्लाम धर्म त्याग दिया, ये सही नहीं सही नहीं है, बाकी यहाँ पे सही है। प्रशासनिक एकता और कानून की एकरूपता, अकबर द्वारा सांस्कृतिक एकता का प्रति प्रयत्न, और ये भी सही है अकबर की धार्मिक नीति। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने यह आज्ञा दी थी कि आदमी को एक ही स्त्री से विवाह करना चाहिए, वह तभी दूसरा विवाह कर सकता है जब उसकी पहली पत्नी बंध्या हो यानी मृत्यु हो गई हो? तो ये अकबर ने बोला था।
अगला क्वेश्चन देखें, मध्यकालीन भारत में मनसबदारी व्यवस्था लागू की गई थी, तो ये लागू की गई थी स्वच्छ प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अकबर द्वारा दीवान का पूर्ण रूपेण दर्जा दिया जाने का वाला प्रथम व्यक्ति था, तो वो था मुजफ्फर खां तुर्बती, मुजफ्फर खां तुर्बती। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से किस कर व्यवस्था को बंदोबस्त व्यवस्था के नाम से भी जाना जाता है? तो ये जाना जाता है दहशाला। अगला क्वेश्चन देखेंगे, टोडरमल संबंधित है, तो मालगुजारी सुधार से टोडरमल संदर्भ संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दीन ए इलाही का प्रचार किस शासक ने किया था? तो ये शासक था अकबर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दीन ए इलाही किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो ये अकबर के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस इतिहासकार ने दीन ए इलाही को एक धर्म कहा था? तो इसमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इबादत खान का निर्माण किसने करवाया था? तो ये अकबर ने करवाया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा स्मारक फतेहपुर सीकरी में नहीं है? तो ये अकबरी महल नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली में किस ऐतिहासिक स्मारक भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है? तो हुमायूं का मकबरा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सुलह ये कुल का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो ये किया गया था अकबर के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसका निर्माण अकबर ने करवाया था? तो ये बुलंद दरवाजा का निर्माण अकबर ने करवाया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस मुगल सम्राट ने शिक्षा संबंधी सुधार किए थे? तो ये अकबर ने किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अकबर द्वारा अपनाई गई श्रेष्ठतम इमारतें पाई जाती है, तो ये पाई जाती है फतेहपुर सीकरी में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अकबर द्वारा अपनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? तो बौद्ध विहार की तरह पंचमहल है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किससे किस किले को निर्माण अकबर के राज्य काल में नहीं किया करवाया गया था? तो किला है दिल्ली का लाल किला, ये अकबर के कार्यकाल में नहीं करवाया गया था। बाकी आगरा का किला, लाहौर का किला और इलाहाबाद का किला अकबर के शासनकाल में करवाया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सोलहवीं शताब्दी में संपन्न महाभारत का फारसी अनुवाद करवाया था, तो ये रजनामा ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रजनामा किस हिंदू ग्रंथ की फारसी अनुवाद है? तो यह है महाभारत के। अगला क्वेश्चन देखें, अकबर की इच्छा अनुसार किसने रामायण की फारसी में अनुवाद कर किया था? तो ये किया था अब्दुल कादिर बदायूं, अब्दुल कादिर बदायूं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने रामायण का फारसी भाषा में अनुवाद किया था? तो ये किया था अब्दुल कादिर बदायूं ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम का समकालीन भारतीय राजा था, तो ये अकबर था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में किस के शासनकाल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था? तो ये अकबर था।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, जिस मध्यकालीन भारतीय लेखक ने अमेरिका की खोज का उल्लेख किया है वह कौन है? तो अबुल फजल है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेजी व्यक्ति अंग्रेज व्यक्ति था, तो वो अंग्रेज व्यक्ति था रल्फ फिंच। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दो आसपा एवं सी आसपा प्रथा किसने शुरू की थी? तो ये जहांगीर ने शुरू किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मुगल एवं मेवाड़ के राणा के मध्य चित्तौड़ की सिंध संधि किस शासक के शासनकाल में हस्ताक्षरित हुई थी? तो यह हुआ था जहांगीर के शासनकाल में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ईस्ट इंडिया कंपनी ने जहांगीर के दरबार में पहले निम्न में से किसे भेजा था? तो ये भेजा था हॉकिंस को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में इंग्लैंड के कौन सा दूत जहांगीर के पीछे अजमेर में अजमेर से मांडू आया था? तो आया था थॉमस रो ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जहांगीर ने थॉमस रो को कहाँ मिलने का अवसर दिया था? तो ये अजमेर में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसका मकबरा भारत से बाहर स्थित है? तो ये जहांगीर का मकबरा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मुगल चित्रकला किसके राज्यकाल में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंची है? तो ये जहांगीर के कार्यकाल में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मुगल चित्रकला किसके नेतृत्व में अपने शीर्ष बिंदु पर पहुंचा है? तो ये जहांगीर के कार्यकाल में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित चित्रकारों में से किसे जहांगीर ने नादिर उज जामा की पदवी दी थी? तो ये अबुल हसन के कार्यकाल में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह किया था? तो ये किया था खुर्रम, महाबत खान और खुसरो। अगला क्वेश्चन देखेंगे, खुसरो किस मुगल बादशाह का पुत्र था? तो ये जहांगीर का था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से नूरजहां के गुट का सदस्य नहीं था? तो ये जहांगीर नहीं था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन समाप्त होता है, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.